हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है इसरो की तरफ से, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, ये एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दी है और इसमें बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मतलब किसी भी टाइप का एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा और यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल है और लगभग सारी ब्रांच आपको देखने को मिलेगी। तो आपको ये भी टेंशन नहीं लेनी कि मेरी ब्रांच एलिजिबल है कि नहीं है, तो लगभग सारी ब्रांच आपको देखने को मिल जाती है। क्वालिफिकेशन जो आपका रहेगा वो आपका रहेगा, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तीन साल का तो आप यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है चार साल का तो भी आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तीन साल का तो भी आप एलिजिबल हैं, तो यहाँ पे ग्रेजुएट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आईटीआई वाले यहाँ पे एलिजिबल नहीं है, तो मैं आपको पहले क्लियर कर रहा हूँ। कोई आईटीआई वाला बच्चा वीडियो को देख रहा है तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में अपने ट्रेड को कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी दूसरे बच्चे भी बता दीजिएगा कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका पास आउट ईयर कौन सा है और आप कौन सी लोकेशन के अंदर Job को सर्च कर रहे हैं। क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या रहता है ना कि बहुत कम लोकेशन को प्रेफरेंस देते हैं, कि जैसे कि कोई अगर बच्चा यहाँ पे दिल्ली का है तो दिल्ली लोकेशन के अंदर ही Job लोकेशन को प्रेफरेंस देगा, तो मैं उसके अकॉर्डिंग आपको अपडेट भी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। नौ सौ प्लस आपको लाइक करवाने हैं, अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बता देना, ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो, एक्सपीरियंस होल्डर हो, कौन सी Job लोकेशन में आप Job को सर्च कर रहे हैं, ताकि नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा। इससे आपको फायदा होने वाला है। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दोनों जगह एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं आपके सामने डायरेक्टली ये टैब ओपन हो जाएगा और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और बात कर सकते हैं। कोई भी डाउट है किसी भी चीज़ को लेके तो मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी में काम कर रहे हैं, टॉप पीएसयू में काम कर रहे हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। जैसे ही वीडियो अपलोड होगा यूट्यूब चैनल पे, उसके 15 मिनट के बाद आपको ये नोटिफिकेशन टेलीग्राम चैनल पे दिख जाएगा। मैं अपलोड कर दूंगा, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होके रखिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएंगे। अब बात की जाए वैकेंसी के बारे में, ये निकाली गई है यहाँ पे इसरो की तरफ से, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से वैकेंसी रहेगी। यहाँ पे फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं। अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपने यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप एलिजिबल रहेंगे। ये आपका टॉप पे दे रखा है एडवर्टाइजमेंट का नंबर, जो कि आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पे नोटिफिकेशन का डेट आप देख सकते हैं, 3 फरवरी 2024 का नोटिफिकेशन रहने वाला है। और ऊपर यहाँ पे दे रखा है कंपनी का ब्यौरा, पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। बाकी बात की जाए यहाँ पे कि कौन-कौन सी ब्रांच एलिजिबल रहेगी, क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, पोजीशन क्या रहेगा। देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अब अप्रेंटिसशिप क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। एक साल का ये ट्रेनिंग प्रोग्राम रहेगा, जिसका फ़ायदा ये रहता है जैसे कि बहुत सारे बच्चे गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं काफ़ी टाइम से, 3-4 साल हो गए। अब वो सोचते हैं कि यार प्राइवेट सेक्टर में अब जॉब लेंगे तो मिलती नहीं है, क्योंकि उनके कैरियर में गैप आ जाता है, जैसे कि 3-4 साल का। तो अब उनको करने का फ़ायदा ये रहता है कि अगर आप अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं, वो बच्चे जो कि जिनके कैरियर में गैप है, तो वो अगर अप्रेंटिसशिप कर लेते हैं तो उनको फ़ायदा मिलता है, ईजिली प्राइवेट सेक्टर में जॉब मिल जाती है, ठीक है ना। तो आप अप्रेंटिसशिप करके रखिएगा, फ़ायदा आपको मिलेगा। और यहाँ पे बात की जाए कि सबसे पहले बी बी टेक वालों के लिए अप्रेंटिसशिप निकाली गई है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप एलिजिबल रहेंगे। तो वन बाय वन हम तीनों को डिस्कस कर लेते हैं। पहली बात, यहाँ पे एक चार्ट मेंशन कर रखा है जिसमें आपका कोड है और आपका डिसिप्लिन है, नंबर ऑफ वैकेंसी है, कितना स्टाइपेंड मिलेगा वो है, असेंशियल क्वालिफिकेशन है। सबसे पहली बात, यहाँ पे अगर आपने बी बी टेक कर रखा है मैकेनिकल ब्रांच में तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल ब्रांच में कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं। सिविल ब्रांच में कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन में कर रखा है बी बी टेक तो आप एलिजिबल हैं। केमिकल में कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं। नौ हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से ये आपका स्टाइपेंड मिलेगा। फुल टाइम की डिग्री आपकी होनी ज़रूरी है, मतलब कि अगर आपने बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी कर रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं। बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है, मतलब कि बीई कर रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साठ परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना जरूरी है। अब यहाँ पे मेंशन कर रखा है सिक्सटी परसेंट का क्राइटेरिया, बच्चों को अगर दिख नहीं रहा तो मैं बता देता हूँ, फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री, मतलब कि 60% का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में ये सवाल जरूर पूछेंगे कि 2024 वाले एलिजिबल है कि नहीं है। देखिए 60% अभी तक आपके बने नहीं हैं, भले आपके अभी आपका फिफ्थ सेमेस्टर या फिर आपका सेवन्थ सेमेस्टर ख़त्म हुआ है, आप अभी एट्थ सेमेस्टर में हो या फिर आप सिक्स सेमेस्टर में हो, तो अभी तक आपके 60% ओवरऑल बने नहीं हैं, तो वो कैंडिडेट इसको अप्लाई नहीं कर सकते। तो जो 2024 में पास आउट होने वाले हैं, 2023 वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं और 23 से पहले अगर आप पास आउट हुए हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अब बात की जाए यहाँ पे नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में, ये निकाली गई है टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप। इसके अंदर कौन अप्लाई कर सकता है? जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है। पूरा चार्ट सेम है। यहाँ पे अगर आपने मैकेनिकल में डिप्लोमा किया है, इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा किया है, इलेक्ट्रिकल में डिप्लोमा किया है, सिविल में डिप्लोमा किया है, केमिकल में डिप्लोमा किया है, 3 साल का, आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें भी बोला गया है कि 60% का क्राइटेरिया कंप्लीट होना जरूरी है। आठ हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से स्टाइपेंड आपको मिलेगा। 2024 वाले कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। अगर आप 2024 के हैं तो कमेंट बॉक्स में इतना तो ज़रूर बता दीजिए कि आपकी ब्रांच कौन सी है, कौन सी जॉब लोकेशन के लिए आप जॉब सर्च कर रहे हैं। एंड यहाँ पे 44 वैकेंसी रहेगी। नेक्स्ट रहेगा यहाँ पे ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए, जो कि नॉन इंजीनियरिंग का डिपार्टमेंट रहता है, जिसके अंदर बीए, बीएससी, बीकॉम वाले कैंडिडेट एलिजिबल है और यहाँ पे आपको नौ हज़ार रुपये पर महीने के स्टाइपेंड मिलेगा। एंड यहाँ पे 60% का क्राइटेरिया कंप्लीट होना जरूरी है। 2023 या 2023 से पहले वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, 2024 वाले कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते, फिर से बता रहा हूँ। अब बात की जाए कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, ये आपका एक साल का अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम रहेगा, कोई परमानेंट जॉब नहीं है। एक लाइक आपको ट्रेनिंग देंगे कि इंडस्ट्री के अंदर कैसे काम करना होता है, इंडस्ट्री कैसे रन करती है, इससे आपको एक्सपीरियंस मिलेगा बहुत बड़े ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का। एंड यहाँ पे जिन्होंने पहले कभी अप्रेंटिसशिप कर रखा है वो इसको अप्लाई नहीं कर सकते। और सबसे बढ़िया बात यहाँ पे ये है कि 2019, 20, 21, 22 और 23, मतलब कि ये जो आपके 5 साल है वो 5 साल वाले कैंडिडेट को यहाँ पे, अ, प्रेफरेंस दी जाएगी। मतलब कि 2019 वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं, 2020 वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं, 2021 वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं, 22 वाले कैंडिडेट एलिजिबल है और 23 वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया वही यहाँ पे मेंशन किया गया है। एंड यहाँ पे बात की जाए कि जिन्होंने सैंडविच कोर्स कर रखा है तो वो अप्लाई नहीं कर सकते, जिन्होंने पहले कभी अप्रेंटिसशिप कर रखा है वो यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते, जिन्होंने कभी अप्रेंटिसशिप ज्वाइन किया था और बीच में छोड़ दिया है वो इसको अप्लाई नहीं कर सकते। और एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है अगर आपको किसी पब्लिक सेक्टर के अंदर तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। सारे पॉइंट मैंने यहाँ पे कवर कर दिए हैं। एंड यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि एज लिमिट क्या रहेगी। ये एज लिमिट आपका रहेगा जनरल कैंडिडेट के लिए और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, जो कि जनरल कैटेगरी में आते हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं।
अगर आपने बी बी टेक कर रखा है तो आपका अट्ठाईस साल का एज लिमिट रहेगा। अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन कर रखा है तो आपका जो एज लिमिट रहेगा वो आपका अट्ठाईस साल रहेगा। और अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, इन्होंने डिप्लोमा को पैंतीस साल का एज लिमिट दे रखा है। अजीब है, मतलब कि यहाँ पे भी अट्ठाईस साल होना चाहिए, लेकिन डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए इन्होंने थर्टी फाइव ईयर दी है, जो कि मेंशन कर रखा है, वही यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल का, एस सी कैंडिडेट को पाँच साल का। एंड यहाँ पे रिजर्वेशन कोटा भी रहता है जो कि मेंशन कर रखा है। अब सिलेक्शन कैसे होगा? सिलेक्शन के लिए आपको डायरेक्टली इंटरव्यू देने के लिए जाना पड़ेगा। अब इंटरव्यू कहाँ पे होगा, जो कि आपका ऑफलाइन होगा, मतलब कि ये इंटरव्यू आपको देने जाना पड़ेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपने बी बी टेक कर रखा है, ये इंटरव्यू चलेगा आपका दस फरवरी को, जो कि आपका साढ़े नौ बजे से लेके बारह बजे के बीच में चलेगा। ये सारी ब्रांच वाले जा सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो ये आपका चलेगा यहाँ पे दस फरवरी को, जो कि ये सारी ब्रांच एलिजिबल है। अगर आपने कर रखा है यहाँ पे graduation B A B com B S C, तो आपका चलेगा यहाँ पे ग्यारह फरवरी को। टाइमिंग फिक्स है साढ़े नौ से लेके आपका बारह बजे तक। एंड यहाँ पे इन्होंने कुछ मैंडेटरी चीज़ें बोल रखी है कि आप डाउनलोड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे, जो कि W W dot dot I P R C dot G O V dot in से, इस वेबसाइट से आप इनका एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। सारी चीज़ आपको अटैच कर लेनी है, जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, आईडी प्रूफ है, उसको लेके आपको चले जाना है। एंड यहाँ पे आपका M H R D nets portal पे रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, वो आपका मैंडेटरी रहेगा। बाकी आप इसको अच्छे से देख लेना यहाँ पे। एंड यहाँ पे अगर आपको कोई डाउट है तो इनका ईमेल आईडी दे रखा है, इस ईमेल आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे इन्होंने सब कुछ अच्छे अच्छे से प्रोवाइड करवा रखा है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। कोई भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर आप पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पीडीएफ का लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, और जैसे ही वीडियो अपलोड होगा उसके पंद्रह से बीस मिनट के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे ये पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन होके रखिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको Job की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी Job आप सर्च कर रहे हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।